जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel rail review में। दोस्तों आज हम इस वीडियो के माध्यम से पास पीटीओ पीआरसीपी यानी Post Retirement Complementary Pass और Widow Pass का जो Validity Period है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी रेलवे बोर्ड ने हाल ही में एक नया नियम निकालकर जो आपके पास पीटीओ, पीआरसीपी और डब्ल्यूपी की जो वैलिडिटी है उसे कम कर दिया गया है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम उस पर डिस्कस करते हैं। तो जो इस चैनल पर नए हैं वो इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं।
ये वो लेटर है जो आपका रेलवे बोर्ड ने निकाला है, Government of India, Ministry of Railway, Railway Board. 25/10/2024 को आपका जो लेटर आया है, ये आपका लेटर नंबर है दो हज़ार चौबीस बार ई बार डब्लू बार जीरो वन बार जीरो सिक्स बार जीरो एट बार zero six. The general manager All Indian Railway P U S and C T I. Subject क्या है? Validity period of privilege pass, post retirement complementary passes, widow passes and PTOs. ये आपके कब से? 1/11/2024 से, यानी जब 1/11/2024, 1 नवंबर से आपकी जो डेट है वो पीरियड है उसे चेंज किया गया और ये आपका 1 नवंबर 2024 से लागू होगा। जिसमें आपका जो दो, जो लेटर है उनका रेफरेंस दिया है, बोर्ड लेटर नंबर 1 ये है और जो बोर्ड लेटर नंबर 2 ये है। इसके बाद इसमें जो बात की जा रही है वो है एडवांस रिजर्वेशन पीरियड यानी ए आर पी। जब आप नॉर्मल टिकट करते हो, जो नॉर्मल, अ, रिजर्वेशन करते हो उसकी बात की जा रही है, हैज़ बीन रिड्यूस, उसको कम कर दिया गया फ्रॉम 120 डेज टू 60 डेज। यानी जो आपका पहले एडवांस रिजर्वेशन आप करते थे नॉर्मल टिकट से, वो पहले आप 120 दिन पहले यानी 4 मंथ पहले आप कर सकते थे, लेकिन अभी उसे रेलवे बोर्ड ने घटाकर 60 दिन कर दिया गया है। तो आप 60 दिन से पहले जो एडवांस रिजर्वेशन टिकट करते थे वो आप अ, एडवांस रिजर्वेशन नहीं कर सकते थे, नहीं कर सकते अभी। पहले आप 120 दिन पहले कर सकते थे। ये जो, अ, चीज़ है वो लागू कब से होंगी? 1 नवंबर 2024 से लागू होंगी। जिसमें जो आपका लेटर का रेफरेंस दिया है, vide board letter cited under reference 1 above, जो ऊपर ये आपका 1 लेटर है इसका। Consequently queries are being received from railways as well as employees regarding validity period of privilege pass, post retirement complementary pass, उसके बाद आपका Widow Pass. तो जो, अ, रेलवे एम्प्लॉय था या रेलवेज थे उससे काफ़ी सारी जो क्वेरीज है वो, अ, privilege pass, post retirement complementary pass और Widow Pass से रिलेटेड आ रही थी। ये आपके दूसरे पैरा में दिया गया है, in this context attention is invited to instructions content para 2 of board, uh, letter cited under reference to above. जो ऊपर जो आपका बोर्ड लेटर नंबर 2 दिया है उसके जो पैरा 2 है उसमें ये सारा जो मैटर है वो है। Above issued with the concurrence of finance directorate of ministry of railway wherein it was stipulated that the validity period of privilege pass, post retirement complementary pass, widow pass and PTOs privilege ticket order, जिसमें आपका जो आपका वन थर्ड किराया लगता है पीटीओ में वो shall be 1 month more than the ARP. जो आपका पास से रिलेटेड चाहे आपका Privilege Pass हो, चाहे Post Retirement Complementary Pass हो, जो रिटायरमेंट के टाइम पे आपको जो पास मिलता है वो हो, चाहे Widow पास हो, चाहे पीटीओ हो, इसकी जो वैलिडिटी है एआरपी यानी एडवांस रिजर्वेशन पीरियड है उससे एक मंथ ज़्यादा रहती है हमेशा। तो पहले जब आपका चार मंथ यानी 120 दिन था आपका जो एडवांस रिजर्वेशन पीरियड, तब आपकी जो पास की वैलिडिटी पाँच मंथ थी, यानी पहले आपको पाँच मंथ पहले आप एडवांस में जो पास है वो जनरेट कर सकते हो और जो उसकी वैलिडिटी है वो पाँच मंथ तक रहेगी, आप उससे पाँच मंथ तक टिकट करवा सकते हो। लेकिन अभी जो आपका एडवांस रिजर्वेशन पीरियड है उसे घटाकर कितना कर दिया गया, साठ दिन, but will not be less than four month, लेकिन ये जो आपका है चार मंथ से कम नहीं हो सकता। तो जो आपका साठ दिन के हिसाब से तो ये कितना होना चाहिए, तीन मंथ ज़्यादा आपकी जो पास पीटीओ की जो वैलिडिटी है वो तीन मंथ होनी चाहिए, क्योंकि इसमें बोला गया है कि एक मंथ ज़्यादा रखते हैं हम किससे, एआरपी एडवांस रिजर्वेशन पीरियड, और आपका एडवांस रिजर्वेशन पीरियड है दो मंथ का, तो इसकी जो वैलिडिटी तीन मंथ होनी चाहिए। लेकिन इसमें आगे बोला गया है कि लेकिन ये क्या है, चार मंथ से कम नहीं रख सकते हम। तो आपके जो मैक्सिमम जो pass Post Retirement Complementary Pass, widow pass और जो पीटीओ है इसकी जो वैलिडिटी है कम से कम चार मंथ रहेगी, यानी पहले पाँच मंथ थी, अभी इसे एक मंथ लेस करके चार मंथ कर दिया गया, क्योंकि इसमें बोला है कि हम एआरपी से एक मंथ तो ज़्यादा रखेंगे लेकिन चार मंथ से कम नहीं कर सकते, तो ये चार मंथ आपकी वैलिडिटी रहेगी। If ARP is reduce in future, यदि जो आपकी एआरपी है उसे फ्यूचर में भी घटा दिया जाता है, जैसे अभी साठ दिन करी इसको तीस दिन कर सकते हैं, पंद्रह दिन कर सकते हैं, लेकिन जो आपकी पास की जो वैलिडिटी है उसे चार मंथ से कम नहीं कर सकते, चाहे आप फ्यूचर में कभी भी एआरपी यानी एडवांस रिजर्वेशन पास जो पीरियड है उसे घटा दीजिए, लेकिन जो आपकी पास पीटीओ है उसकी जो वैलिडिटी कम से कम चार मंथ तो रहेगी ही रहेगी। तो ये मान के चल सकते हो इस लेटर के तहत एक ग्यारह दो हज़ार चौबीस से आपके जो पास पीटीओ है उसकी वैलिडिटी एक मंथ घटी है, क्योंकि पहले पाँच मंथ थी अभी चार मंथ कर दी गई है, तो वैलिडिटी चार मंथ रहेगी। तो ये था आपका जो पास पीटीओ है इससे रिलेटेड जो आपकी Validity Period है इससे रिलेटेड जो न्यूज़ थी हमने आपके साथ शेयर करी है। ये न्यूज़ आपको कैसी लगी हमें कमेंट में बताइए, और आपको पास पीटीओ से रिलेटेड किसी प्रकार की कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसी के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।